कि नमस्ते बच्चों आज हम लोग mathematics class में chapter number 9 halves and quarters में page number 101 से solve करेंगे तो यहां पर practice time दिया हुआ है practice time में हम कुछ fraction के बारे में जानेंगे तो चलिए start कर दे हैं इसमें क्या बताया गया है तो first question है what part of the whole is color right below each shape यहां पर आपको दो सेप दिये गए हैं उनमें आपको यह बताना है कि what part of the whole is color पूरे part का कितना part color है और वो part भी आपको वहाँ पर लिखना है दोनों जो सेप दिये हुए गए है ठीक है ना दीए तो सबसे पहले हमें यह जैसे कि first वाला shape दिया हुआ है तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि total कितने part है इसमें कितने part किये गए है one and two total two part किये गए है और इसमें color कितना किये गए है one मलब two में से one part color है ठीक है ना तो one इसका numerator हो जाएगा और two इसका denominator हो हो जाएगा तो इसको क्या बोलते है one by two ठीक है ना तो इसका one by two का मलब क्या है two में से one part colored है ठीक है ना तो one by two मलब one by two किसके एकको होता है half के मलब पूरे का whole का कितना part color है half ठीक है next है जो second से इसमें total कितने part है four तो denominator में आ जाएगा कितने part color है तो 2 color है ठीक है न? तो इसको कैसे read करेंगे 2 by 4 2 by 4 बलब total out of 4 part में 2 color है तो इसको कैसे लिखेंगे 2 by 4 बलब जितने color है वो उपर जितने total हो के आजाए नीचे आजाते है ठीक है न? उन्हों 4 में से 2 part color है देखिए इसमें भी half color है तो half को one by four के उन्हें लिखा तो two by four किसके इसी one by two के equal होगा अगर इसको हम simplification करें इसका तो यह भी कितना आएगा तो यह भी one by two आएगा ठेक है ना तो two by four लिसकते हो या one by two इसको भी दोनों का answer से यह भी two by four भी सही है one by two भी सही है लेकिन यहां पर आपको color में दिखाना है इसको क्या लिखेंगे two by four तो आप two by four लिखके दिखा सकते हैं ओके next question है color that part of the shape which is written below अब आपको यह different shapes दिये हुए है उनमें वो part आपको color करना है जो नीचे fraction में दिया हुआ है तो first है यहां पर one by two दिया हुआ है ठीक हो एक save दिया हो गया है और one by two को color करना है one by two किसके इकको होता है half तो इसमें वन बाइटू लिखा है मलब हाप को कलर करना है तो आप इसको कैसे करेंगे इसका हाफ पार्ट आपको क्या करना है कलर कर देना है तो मैं आपको करके दिखाता हूं इसको तो यहां पर मैंने इसको color कर दिया 1 by 2 में जो इसका fraction दिया 1 by 2 1 by 2 का मलब half color करना है तो half का मलब half के लिए हमें कितना color करने पढ़ेंगे इसके part 2 तो हमने इसके कोई भी half 2 part color कर सकते हैं यहां पर second वाला है 3 by 4 मलब इसमें 3 by 4 मलब total में से इसका 3 part color करना है तो total यहां पर देखो पार्ट अलग निदी है इसमें एक यह पूरा दिया हुआ एक इसमाल दिया है तो यह अगर ध्यान से देखो कि इसको ऐसे ध्यान से देखो कि अगर इसको equally divide कर लोगे 4 part में तो आप 4 part होगे अब इसके कितने part color कर देना थ्री तो यह 3 color कर देना है उसमें एक part को छोड़ देना है तो यह जो उपर वाला part है इसको आप छोड़ देना बागी सब color कर दीजिए तो यहां पर मैंने इसका 3 part color कर दिया है तो यह भी है थर्ड वाला में भी 3 by 4 part color करना है तो इसमें चार पार्ट दीए तो आपको इसमें कोई भी 3 part color करना है तो यहां पर मैंने इसके 3 part color कर दिये तो 3 by 4 में यह color हो गया अब यह 4th question है इसमें आपको 1 by 4 part color करना है 1 by 4 part मलब 4 में से 1 part को color करना है तो कोई भी एक part इसमें color कर दीजिए तो 1 by 4 में यह color हो जाएगा तो यह 1 by 4 part में color हो गया इसी तरीके से यह next question है इसमें आपको 1 by 2 part color करना है 1 by 2 मलब 2 में से 1 part करना होता है टेकर 1 by 2 का मतलब क्या होता है half तो इसके total part करें कितने हैं 1,2,3,4,5,6 तो मलब half color करना है मलब इसके कितने color करने पढ़ेंगे 3 इसके कोई भी 3 part आपको color कर देना है जो मैं करके दिखाता हूँ तो यहां पर देख सकते हैं मैंने इसके 3 part color कर दिए total 6 में से अलब इसका half part हमने क्या कर दिया है color कर दिए आप इसको 3-7 में कर सकते हैं या अलग अलग कर सकते हैं जैसे आपको इच्छा ठीक है ना पिर अगला question है 3 by 4 इसका भी part को आपको color करना है तो इसका 3 by 4 कैसे तक से चयले हम क्या करेंगे चार पार्ड कर लेंगे इक्वल ठीक है सिगल फिकेड़ ना चार पार्ड मिनसे चार पार्ट इक्वली करने बाद उसके them को अवरफ कर दिया का ऊच तरीके से आप इसको कलर कर लेना अगला कोशन है कट इन हाफ ड्राय लाइन विच डिवाइड दी सेफ इन्टो आफ आपको नीचे एक तीन सेफ दिये गया है इसमें एक लाइन ड्रॉ करते हुए इस तरीके इनको डिवाइड करना है कि वह हाफ में डिवाइड हो जाए मलब एक पार्ट को हाफ आफ में डिवाइड कर देना है एक लाइन ड्रॉ करके ठीक है ना तो चलिए हम लोग करते हैं कैसे हाफ में हाफ डिवाइड हो जाएगा इसी तरीके इस वाले पार्ट को अगर यहाँ से हम line draw कर देंगे ठीक है ना तो ये भी क्या हो जाएगा आप आप में divide हो जाएगा ठीक और ये जो third वाला है इसको divide करेंगे तो ये half आप में divide हो जाएगा ठीक है ना इस तरीके से आप ये तीनों में line draw करके half आप कर सकते हैं अगला question है color the number आप shape as shown here अब आपको यहां पर क्या करना है ये जो number आप shape है उनमें आपको half में color करना है जैसे कि first वाला आपको example को में दिखाया गया है one two three four five six seven eight total इसमें कितने shape है rectangle दिखाई दे रहा है eight है ठीक है ना eight में कितने में color किया गया one two three four मलब eight में से four में हमने क्या कर दिया color कर दिया है ठीक है ना इसी तरीके से नीचे में भी आपको total count करना है उनका half करना है और half करने के बाद उनको color कर देना है तो count करिए कितने one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen है तो हमें कितने color करने पड़ेंगे eighteen से two को divide करें कितना है नाइन तो इसके nine circle हम क्या कर देंगे color कर देंगे तो इसके आप कोई भी nine circle आप इसको color कर देना इसी तरीके नीचे यह फ्लावर दी है कितने flower एकाउंट करिए one two three four five six seven eight nine ten तो टेन फ्लावर है टेन को टू से डिवैड के करें कितना आ जाएगा five मलब हाफ कितने 10 का हाफ कितना होता है five ठीक है ना किसी का हाफ करने के अगला है color one by four आप दीच मलब इसके one by four एक को color करना है टोटल में से जितने हो उसका one by four बद एक one by four part मलब four से डिवाइड करके जितना भी है उतना हम यहाँ पे color करेंगे तो यहाँ पहले वाले में कितने एक और दूसरे वालम कितने है टोकलर करना है टू इसमें कितने करणे करलर करने ठीक है इस से लिक्षिए जो लिन मे curtार रहेगा है ठीक तो चलिए मैं करका करके दिखा देता हूं तो यहां पर हम ने one by four part color कर दिये दिनों में ठीक है उस पहले में चार थे तो एक कलर करिया दूसरे में आठ थे तो दो कलर कर दिये और लास्ट में भी चार थे तो उने कलर किया ठीक है अगला question है match the color parts as soon यहां पर भूलते है one by two इसली है one by two से match कर दिया गया नेक्स्ट है बूसरा वालá चार में से एक part color है मैंब Wellness, एक quarter color तो quarter से match कर देंगे, quarter को क्या बोलते है, one by four बोलते हैं, तो one by four से match कर दें quarter को अधर वाला उसके 4 पार्ट कर घ्र है मैंब vallahi 玩 All Color ना और Goal को क्या दी सकते है 4 x 4 में से 4 पार्ट और लास्ट है 3 Part Color में थ्री पार्टर कलर ना और 3 क्या बोलते हैं 3 by 4 तो इस तरीके से आपको match कर देना है ठीक ना तो आज की Mathematics exercise बिद्दम ही बागर फिन दाइव वीडियो मिलेंगे तब ते क्लिए बाबाइ